राम राम भैया, क्या हाल चाल? साथियों, आज हम आए हुए हैं उदयपुर राजस्थान के अंदर एक डेढ़ एकड़ के farm पे। तो निखिल, आपका ये पूरा Business model समझने से पहले थोड़ा आपके बारे में समझना चाहूँगा मैं। आपने पढ़ाई लिखाई कहाँ से क्या करी?
पढ़ाई मेरी बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स है जो मैंने लोकल यहीं उदयपुर से करी है।
अच्छा जी। अच्छा जी।
उसके जस्ट कंप्लीट होने के बाद फिर मैं इस Farming Business में आ गया। जैसे ही डिग्री पूरी हो रही थी तो उसके साथ जॉब और उस सेक्टर में इंटरेस्ट इतना नहीं था और बिज़नेस लाइन में जाने का इंटरेस्ट ज़्यादा था।
हम्म हम्म। जी। अच्छा जी।
तो वहीं उसी को देखते देखते मैं रिसर्च कर रहा था कि किस बिज़नेस में जाया जा सकता है, क्या चीज़ नहीं करी जा सकती है, कुछ हट के करने का भी थोड़ा सोच थी।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म,
तो मैं यूट्यूब पे एक दिन बैठ के देख रहा था तो उसमें Lakshay Sir का भी वीडियो दिखा था।
अच्छा जी।
तो उसमें ऐसा एक थंबनेल था कि 25 साल का युवा कर रहा है 16 एकड़ में खेती और ऑर्गेनिक खेती से कमा रहा है लाखों। तो एक वो क्लिक बेट में मैं आया, पर उसमें बहुत अच्छा एक 25 मिनट का वीडियो था, बिना स्किप करे मैंने देखा।
हम्म हम्म। अच्छा।
उसमें Lakshay Sir को देख के ऐसा इंस्पिरेशन हुआ कि हाँ ये ही अपने एज के हैं और इतना अच्छा कर रहे हैं तो मैं भी कर सकता हूँ Farming में।
हम्म।
इसलिए मैंने स्टार्ट करने से पहले सर के यहाँ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग भी लेने गया नवंबर 2021 में।
किस समय आए थे आप? नवंबर 2021 में। अच्छा।
सिक्स टू सेवन डेज़ की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग थी, बहुत अच्छा कोर्स था और उसमें जो बेसिक्स होते हैं, जो पढ़ाई में अपने को इतना नहीं पता पड़ता है Farming से रिलेटेड, वो बेसिक्स बहुत ज़्यादा क्लियर हुए।
जी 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 जी। हम्म हम्म। हम्म
एक पुश मिला कि आप स्टार्ट कर सकते हैं और
<laughs> करना है। बेसिकली हमारा यही रहता है कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में डर निकालें कि बिजनेस करना बहुत मुश्किल है, साथ में खेती करना और मुश्किल है।
जी और मुश्किल है।
प्रैक्टिकल ट्रेनिंग पे तो बहुत लोग आते हैं और आप भी आए और आप वन ऑफ द बेस्ट थे, तभी आपको इतना टाइम हमने भी दिया। और जब वो ट्रेनिंग के बाद ऐसे देखता हूँ ना कि एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन हुआ, तो मेरा तो सारा कुछ वहीं मतलब वसूल हो जाता है, हाँ भाई मेरी मेहनत काम आई। अब आपने 2021 में ट्रेनिंग ली, फिर आपने आने के बाद यहाँ पे शुरू करा, ये ज़मीन आपकी नहीं है, तो इस Business model के बारे में समझाइए।
जी। जी।
किराए पे ज़मीन ली, कितने की ली, यही ज़मीन क्यों चुनी?
किराए पे ज़मीन लेने का ये कारण है क्योंकि मैं उदयपुर के मार्केट के पास रहना चाहता था।
जी।
तो इंग्लिश कुकुम्बर मैंने <clears throat> पहले ट्राई करा, करीबन दो से तीन क्रॉप मैंने सक्सेसफुली ली, उसमें मुझे बहुत अच्छी अर्निंग हुई।
हम्म।
अराउंड अगर रेवेन्यू की बात करें तो एक क्रॉप से आठ से दस लाख का मुझे रेवेन्यू हुआ एक सीज़न में, जो चार महीने पाँच महीने का एक सीज़न होता है।
अरे वाह, एक सीज़न में? अच्छा। अच्छा जी।
तो फिर उसके बाद जो जैसे क्रॉप, जैसे सर का ही एक टॉपिक है क्रॉप रोटेशन का, तो वो भी ज़रूरी है। अगर आपके पास एक ही प्लॉट है और उसी में सेम आप क्रॉप लगाओगे तो फिर प्रॉब्लम आती है।
हम्म हम्म। तो फिर वो बाद में प्रॉब्लम आने लग जाएगी। ठीक है।
तो इसीलिए मैंने सोचा आप क्या ट्राई कर सकते हैं। तो मेरे जो रिसर्च करी और उदयपुर का जो मार्केट है उस हिसाब से मुझे लगा कि एग्जॉटिक्स में थोड़ा ट्राई करना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म ठीक है।
और इस सीज़न, विंटर सीज़न में मैंने वो ट्राई किया है, करीबन दस से बीस वैरायटी एग्जॉटिक की लगाई है मैंने।
तो आपका ये एक एकड़ पॉली हाउस है, इसका किराया कितना है?
एक एकड़ ग्रीन हाउस नेचुरल।
जो लैंड का किराया है वो सिक्सटी थाउजेंड है एनुअली।
हम्म हम्म। यहाँ पे आपने टोटल पंद्रह टाइप की Exotic vegetables उगाई, कौन कौन सी है जरा दिखाइए।
vegetables उगाई रेड येलो कैप्सिकम्स है, चेरी टमाटर है दो कलर में, रेड और येलो।
हाँ हाँ। ठीक है।
जुकीनी है दोनों कलर में, ग्रीन और येलो।
ठीक है। हम्म हम्म।
फिर ब्रोकली है जो अपनी सबसे कॉमन वैरायटी होती है एग्जॉटिक में, अभी सब लोग खाने लग गए उसको।
हम्म जी। अच्छा।
फिर लेटसेस है, तीन टाइप के लेटस है, आइसबर्ग है, ग्रीन लीफ लेटस है और एक रेड लो लोलो रोसो है।
हम्म हम्म। कौन कौन सी? हम्म हम्म। लोलो रोजो। ठीक है।
केल है, बेसिल, पार्सले जो इटालियन हर्ब्स होती है जो सबसे ज़्यादा पिज़्ज़ा और पास्ता में अभी यूज़ होती है, उसकी भी बहुत हाई डिमांड है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
रेड कैबेज और चाइनीज़ कैबेज और इस तरह की एक दो वैरायटी और है।
हम्म। हम्म। तो एक मोटा मोटी आपने कब प्लांटेशन इसकी चालू करी, कैसे कैसे किस किस चीज़ में पैसा खर्च हुआ, वो थोड़ा समझाइए।
स्टार्टिंग में मैंने नर्सरी से स्टार्ट करा।
हम्म हम्म।
मेनली जब ये जो चीज़ें इसमें से ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट चीज़ें उनकी नर्सरी तैयार करनी पड़ती है।
खुद ही करी आपने?
हाँ, खुद ही तैयार करी है। ये पोर्ट्रेट्स पड़ी है कोकोपीट में, जो अपना जो सर के यहाँ से सीख के आए थे उसी तरीके से यूज़ करके और नर्सरी तैयार करी।
ठीक है, वही कोकोपीट में, बहुत बढ़िया। हाँ जी हाँ जी।
अक्टूबर में ट्रांसप्लांट किया और नवंबर एंड आते आते बहुत सी चीज़ों की फ्रूटिंग चालू हो गई।
हम्म।
जो मेनली अगर अपन खर्चे का पोर्शन बांटे तो एक पोर्शन जो वन थर्ड पोर्शन है वो सीड्स का, वन थर्ड पोर्शन है अपना जो न्यूट्रिएंट्स हो गए और उन सब चीज़ों का, और बाकी जो वन थर्ड है वो लेबर का।
हम्म हम्म हम्म। लेबर का कॉस्टिंग
तो उसके को टोटल कॉस्टिंग लगा के अराउंड टू से दो से सवा दो लाख के आसपास का खर्चा आया है
आपका ये चार महीनों में, तो तकरीबन साठ हज़ार रुपये हर महीने का आपका खर्चा आया है।
चार महीनों में। जी।
इसमें रेंट, लेबर, बीज, इसमें सारा खाद वगैरह, हार्वेस्टिंग, मार्केटिंग सब इंक्लूड कर लिया।
लेबर, बीज, न्यूट्रिएंट्स, खाद वगैरह, हार्वेस्टिंग, मार्केटिंग, ट्रांसपोर्ट।
और अब इसकी इनकम की बात करें तो सबसे पहले ये समझाइए कि मार्केट का रेट बहुत ज़्यादा मैटर करता है इसमें, तो आपने मार्केटिंग कैसे करी, कहाँ मार्केट करते हैं?
हाँ जी। जो मार्केटिंग का जो पोर्शन था, जो डायरेक्ट सेलिंग वाला पोर्शन था, वो अपना बहुत ही मिनिमम था, बहुत ही लिमिटेड था।
हम्म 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 ट्रेडर्स को ही बेचना पड़ा।
ट्रेडर्स को ही बेचना पड़ा और ट्रेडर्स मेन पोर्शन ले लेते हैं आपके प्रॉफिट का।
हाँ, अमूमन अगर हम बात करें, अभी ये येलो जुकीनी लगी हुई है हमारे पीछे, ये येलो जुकीनी आपसे ट्रेडर कितने में खरीद रहा है, आपको कितने रुपए दे रहा है और आगे वो होटल में कितने में सप्लाई करता है?
सकते हैं। जी। ये मैंने मिनिमम थर्टी फाइव रुपये में भी सेल करी है। ऐसा भी टाइम आया था जब थर्टी फाइव रुपये में सेल करना पड़ा था।
हम्म हम्म
अभी क्योंकि मार्केट में डिमांड हाई है और सप्लाई बहुत कम है, तो अभी वन फिफ्टी से टू हंड्रेड रुपीज़ तक जैसा क्वांटिटी होती है उस हिसाब से।
हम्म हम्म। तो ये ट्रेडर आपको दे रहा है दो सौ रुपये किलो इस जुकीनी के।
जी जी जी।
जुकीनी पे ऑलरेडी बहुत अच्छी वीडियो मैं डाल चुका हूँ कि जुकीनी कैसे उगती है, लगभग इन सभी चीज़ों पे वीडियोस आ चुकी है। तो उगाने पे मिट्टी कैसी हो, पानी कैसा हो, उस पर हम इस वीडियो में बात नहीं कर रहे हैं, उन सभी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। पर यहाँ पे आप बात समझिएगा, दो सौ रुपये किलो तक जुकीनी का रेट जा रहा है। मिनिमम भी अगर पैंतीस भी जाता है रेट तब भी मुनाफे में है, घाटे में तो नहीं बिक रही है।
तब भी घाटे में नहीं है।
क्योंकि जुकीनी की प्रोडक्शन कॉस्ट क्या आ जाती होगी?
Around five to ten rupees
Five to ten rupees logistic वगैरह लगा ले तो पंद्रह रुपये।
पंद्रह रुपये।
तो अच्छा खासा मुनाफा है, करना आना चाहिए, मेनली ये है। तो आपका अगर रिवेन्यू का बात करें तो आपका अभी ये चार महीनों में किस किस रेट पे क्या गया है?
जैसे जुकीनी है वो मेरा ये सिक्स रोज़ है अराउंड थाउजेंड सीड्स है।
हम्म हम्म। अच्छा जी।
उसमें ऊपर नीचे कुछ दिक्कत भी आ गई थी उसके बाद भी वन टन अराउंड जो एक हज़ार किलो हार्वेस्ट हुआ है।
हार्वेस्ट हुआ है।
आ, उसका एक एवरेज रेट अगर अपन अस्सी अस्सी रुपये पकड़ के चले क्योंकि ग्रीन वाली थोड़ी सस्ती जाती है येलो वाली हल्की महंगी जाती है तो दोनों का एक एवरेज निकालो तो अस्सी रुपये पकड़ के चले तो अस्सी हज़ार के आसपास का टर्नओवर मुझे सिर्फ जुकीनी से आया है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, और ऐसी आपने पंद्रह क्रॉप लगा रखी है।
ऐसी मैंने पंद्रह क्रॉप लगा रखी है। तो किसी में थोड़ा कम, किसी में उससे भी थोड़ा ज़्यादा, ऐसा करके अराउंड छः से सात लाख के आसपास का मुझे ओवरऑल वो मिला है इन चार महीनों में।
हम्म। हम्म हम्म।
ये ऐसा देखा है कि एग्जॉटिक में तो है फ़ायदा तो, पर उसके लिए मेनली अब मुझे जो काम करना है वो है कि आप मुझे डायरेक्ट सेलिंग पे ज़्यादा ध्यान देना है, होरेकास को ज़्यादा टारगेट करना है।
हम्म फ़ायदा है। अच्छा। अच्छा।
तो उसके लिए मैं यहीं पास में ही फार्म और डेवलप करूँगा।
हम्म हम्म।
जो एक एकड़ है मेरा टारगेट है कि इस साल के एंड में लगभग पाँच एकड़ तक जाना है।
हम्म। चलो, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।